आप देख रहे हैं सिटी तेहल का और मैं आपके साथ बंदना कादियान तो चलिए शुरुबात करते हैं अब तक की ताज़ा हैड्लाइन्स के साथ जिले में कोरोना प्रभाव तेजी से बढ़ता हुआ बच्चे के जनम के चार दिन बाद ही 27 वर्ष अवी वाहिता की हुई कोरोना से मोत तीन दिन पहले ही महिला की रिपोर्ट मिली थी पोजिटिव खानपूर मेडिकल कोलिज में इलाज के दोरान हुई महिला की मोत डोक्टरों की देख रेक में किया गया महिला कांतिम सब्सकार नीजी हस्पताल के एक डोक्टर समेट 93 नए माम ले आए सामने 93 केस में 60 लोग हुए सामुहिक संक्रमन का शिकार जिले में कोरोना रोग्यों की कुल संख्या हुई 1156 एक्टिव केस की संख्या हुई 440 जिले में कोरोना से अब तक 15 लोगों की हो चुकी है मोड ग्रह मंत्री ने तलब की बिंजोल गाउ के तीन मासूमों की हत्या की रिपोर्ट करनाल कैस पी सुरेंदर भोरिया को दो दिन के अंदर पूरे घटना करम की रिपोर्ट प्रस्तुत करने के दिये निर्दे बिंजोल गाउ में में बच्चों के परिजनों से मिलने पहुचे पूर्स सांसर राजकुमार सैनी सेक्टर 13-17 हाली पेड पर एक यूवक ने फोन कर दो भाईयों को बुलाया और एक की गर्दन पर तेजधार हथियार से किया हमला यूवक की हालत गंबीर होने के चलते रोह तक वी जी आई किया गया रैफर पुलिस ने मामला दर्श करा रोपियों की तलास की शुद गाउ पत्थरगण निवासी फोर मैन की साप के काटने से इलाश के दुरान हुई मुद गाउ हत्वाला में एक महिला ने अपने पती के वैस संबंदों से परेशान होकर निंगला जहर काग्जों में फर्जी वाड़ा कर पिता को मालिक बना कर सरकारी जमीन हड़पने का वाडाट के पार्शत पती पर लगा आरो नायब तैसिलदार ने किया खुलासा मामले में पूलिस को दी गई सिकायत नगर निगम पानीपत के लिए सीनियर डिप्टी मेर और डिप्टी मेर के चुनाओ को शेहरी स्थानी निकाये ने दी मंग्जूरी दो दिनों में हुई बारिश ने खोली सनोली बापोली ब्लोक के गाउ में विकास कारियों की पोल घरों के अंदर गुसा बारिश का पानी एंजिटी ने रिफाइनरी के बाद पानीपत शुगर मील को लिया आड़े हाथो जल और वायू प्रदूशन करने पर बड़ी कारवाई करते हुए शुगर मील को किया पत अब तक के इस अंक में बस इतना ही अगले इंक में फिर मिलेंगे कुछ और नई खबरों के साथ अब तक के लिए जुड़े रहे सिटी तहल का सच के साथ नमस्कार